बच्चों, आज हम शुरू करेंगे कक्षा 10 की गणित की पाठ्य पुस्तक का अध्याय 4 द्विघात समीकरण। भाग 1 में हम चर्चा करेंगे द्विघात समीकरण के परिचय की। देखिए, द्विघात समीकरण किसे कहेंगे? माना ax² plus bx plus c एक द्विघात बहुपद है। द्विघात बहुपदों की चर्चा हम कर चुके हैं बच्चों अध्याय 2 में, अतः उम्मीद करता हूं आपको कोई दिक्कत नहीं होगी द्विघात बहुपद को समझने में। तो ax² plus bx plus c क्या होता है? द्विघात बहुपद का मानक रूप होता है। अगर ये द्विघात बहुपद है तब इस द्विघात बहुपद को शून्य के तुल्य अथवा बराबर रखने पर प्राप्त समीकरण अर्थात ax² plus bx plus c बराबर 0 के रूप की कोई समीकरण जिसमें a के स्थान पर क्या नहीं होना चाहिए, 0 नहीं होना चाहिए, एक द्विघात समीकरण कहलाती है। ये a, b और c क्या है? द्विघात समीकरण के गुणांक हैं, वास्तविक संख्याएं हैं बच्चों। आइए कुछ ऐसी स्थितियों की चर्चा करते हैं जिसमें हमें द्विघात समीकरण प्राप्त होती है। देखिए, हमारी पाठ्य पुस्तक का उदाहरण संख्या 1, निम्न स्थितियों को गणितीय रूप में व्यक्त कीजिए। कुछ स्थितियां हैं जिनको हमें गणितीय रूप में व्यक्त करना है। देखिए स्थिति 1 क्या है? जॉन और जीवंती दोनों के पास कुल मिलाकर 45 कंचे हैं। तो देखिए दो लोग हैं, एक है जॉन और एक है जीवंती। जीवंती, इन दोनों के पास मिलाकर कितने हैं? 45 कंचे हैं, 45 कंचे हैं। अब अगर जॉन के पास आप मानते हैं x कंचे, x कंचे जॉन के पास हैं, तो 45 माइनस एक्स कंचे किसके पास होंगे? जीवंती के पास। ठीक है, जैसे जॉन के पास अगर 10 कंचे हैं तो बचे हुए 35 कंचे किसके पास होंगे? जीवंती के पास। तभी तो कुल मिलाकर 45 रहे होंगे ना। तो अगर एक के पास x है तो दूसरे के पास क्या होंगे? 45 माइनस एक्स। इतना विचार करते हुए चलिए बच्चों, पहली लाइन से हम ये समझ सकते हैं। दोनों 5-5 कंचे खो देते हैं। अच्छा, जॉन के पास x कंचों में से 5 कंचे खो दिए तो अब बच गए x minus 5 कंचे। जीवंती ने भी 5 कंचे खो दिए तो इसमें से भी 5 घटा लीजिए, ये बच जाएगा 40 माइनस एक्स कंचे। इसके पास बच गए कितने? 40 माइनस एक्स कंचे। फिर आगे पढ़िए, अब उनके पास कंचों की संख्या का गुणनफल 124 है। ये जो बची हुई कंचों की संख्या है इनका गुणनफल कितना है? x minus 5 और 40 माइनस एक्स का गुणनफल है 124।
हम जानना चाहेंगे कि आरंभ में उनके पास कितने कितने कंचे थे। तो देखिए ये आपके पास एक समीकरण प्राप्त हुई है, कैसी देखेंगे। x को गुणा कीजिए 40 से तो 40x, x को गुणा कीजिए x से तो माइनस एक्स स्क्वायर, माइनस 5 को 40 से गुणा करेंगे तो माइनस का 200, माइनस 5 को माइनस एक्स से गुणा करेंगे तो प्लस का 5x और बराबर में है 124। ये हो जाएगा देखिए बच्चों 40x और 5x, 45x plus का माइनस एक्स स्क्वायर, ये 200 उधर जाके जुड़ जाएगा तो 324 हो जाएगा। और फाइनली हमारे पास एक समीकरण आ जाएगी एक्स स्क्वायर माइनस 45x plus 324 बराबर 0। ये क्या इस रूप में है, a x square plus b x plus c बराबर 0 के रूप में है। बिल्कुल बच्चों इसी रूप में है। देखिए a x square plus b x plus c बराबर 0 के रूप में है। यहाँ ए की जगह आपको दिखेगा, ए की जगह एक, ए अर्थात एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ एक है वहां ए है, बी अर्थात एक्स का गुणांक वो है माइनस 45 और सी आपको दिख जाएगा 324। तो जो स्थिति आपको दी गई थी उसका हमने गणितीय निरूपण किया तो हमें क्या मिला, एक्स स्क्वायर माइनस 45x plus 324, एक द्विघात समीकरण हमें मिल गई। अब अपनी कार्य पुस्तिका में ऐसा थोड़ी रिप्रेजेंटेशन करेंगे बच्चों, हम अच्छे से लिखेंगे ना। कैसे, आइए देखते हैं। सबसे पहले लिखेंगे हम हल में हम लिखेंगे माना जॉन के पास एक्स कंचे हैं तथा क्योंकि जॉन व जीवंती के पास कुल 45 कंचे हैं। अतः बच्चों जीवंती के पास कितने कंचे होंगे, जीवंती के पास 45 माइनस एक्स कंचे होंगे। ठीक है, ठीक है ना बच्चों। देखिए हमने मान लिया कि जॉन के पास x कंचे हैं तथा हमें पता है क्योंकि दोनों के पास 45 कंचे हैं, इसलिए अगर 45 में से हम x को घटा लेंगे तो जीवंती के पास कंचों की संख्या आ जाएगी। अब देखिए, अब यदि जॉन तथा जीवंती 5 कंचे खो देते हैं, तब जॉन के पास कंचे कितने हो जाएंगे? जॉन के पास कुल कंचे कितने? जॉन के पास पहले x थे तो अब बच जाएंगे x minus 5 तथा जीवंती के पास कुल कंचे वो हो जाएंगे 45 माइनस x में से हम 5 घटा लेंगे, अर्थात 40 माइनस x, ये बच जाएंगे जीवंती के पास कंचे। फिर देखिए प्रश्नानुसार इन दोनों का गुणनफल x minus 5 और 40 माइनस x का गुणनफल 124 है, इसलिए जब हम इसको हल करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा x² minus 45x plus 324 बराबर 0, जो कि हमारा क्या होगा, अभिष्ट गणितीय निरूपण होगा। अब बच्चों इस प्रश्न में देखिए, अभी इस उदाहरण में आपको कहा गया है हम जानना चाहेंगे आरंभ में उनके पास कितने कितने कंचे थे। तो आरंभ में उनके पास कितने कंचे थे, x और 45 माइनस x। ये कैसे ज्ञात करेंगे, जैसे जैसे हम अध्याय में आगे बढ़ेंगे बच्चों मैं आपको द्विघात समीकरण को हल करने की तीन विधियों से परिचित करवाऊंगा। आप किसी भी एक विधि से इस द्विघात समीकरण को हल करके x का मान ज्ञात कर सकेंगे और उसके पश्चात हम जॉन और जीवंती के पास आरंभ में कितने कंचे थे यह भी ज्ञात कर पाएंगे। अभी के लिए हमें कहा गया था इसका क्या कीजिए, गणितीय रूप में व्यक्त कीजिए, तो इस प्रकार से आप गणितीय रूप में व्यक्त करेंगे, द्विघात समीकरण आपको मिल जाएगी। फिर देखिए स्थिति 2 पर भी विचार करते हैं। यहां पर दूसरी स्थिति में आपसे कहा गया है एक कुटीर उद्योग एक दिन में कुछ खिलौने निर्मित करता है। प्रत्येक खिलौने का मूल्य रुपए में 55 में से एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाने से प्राप्त संख्या के बराबर है। किसी एक दिन कुल निर्माण लागत कुल निर्माण लागत 750 थी। हम उस दिन निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या ज्ञात करना चाहेंगे। इस स्थिति को भी आपको क्या करना है, गणितीय रूप में व्यक्त करना है। तो देखिए कैसे करेंगे। हल में हम सबसे पहले लिखेंगे माना कि जो कुटीर उद्योग है, कुटीर उद्योग में एक दिन में एक्स खिलौनों का निर्माण किया जाता है। एक्स खिलौनों का क्या किया जाता है, निर्माण किया जाता है। फिर हमसे क्या कहा गया है, हमसे कहा गया है प्रत्येक खिलौने का मूल्य अर्थात एक खिलौने को बनाने में कितनी लागत आती है उसकी बात की जा रही है। 55 में से उस दिन निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटा लें। अतः बच्चों हम लिखेंगे प्रत्येक खिलौने की लागत, खिलौने का मूल्य या लागत 55 में से हम एक दिन में बनने वाले खिलौनों की संख्या को घटा लेंगे तो 55 माइनस एक्स हमारी क्या आ जाएगी, अभिष्ट लागत आ जाएगी। ठीक है, एक खिलौने की। अतः कुल लागत क्या हो जाएगी, कुल लागत हो जाएगी, एक खिलौने की लागत है 55 माइनस एक्स, कितने खिलौने हैं, एक्स खिलौने, तो और ये कुल लागत किसके बराबर आएगी, 750 के। किसके, 750 के। तो यहां से हमें एक समीकरण मिल जाएगी 55x minus x square बराबर 750। सबको दूसरी तरफ लेके जाइए तो आपके पास आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस 55x plus 750 बराबर 0। ये हो जाएगा गणितीय निरूपण। अगेन हमें क्या मिल गई है, एक द्विघात समीकरण जिसमें a बराबर है 1, b बराबर है -55 और c बराबर है 750। ये a b c के मान है। हल करने की तीन विधियां हैं बच्चों, जिसकी चर्चा हम जैसे जैसे अध्याय में आगे बढ़ेंगे करेंगे। ठीक है, अभी के लिए गणितीय निरूपण आप सीखिए। प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है, जो अज्ञात राशियां हैं उनको चर के रूप में मानना है, दूसरी अज्ञात जो राशि है वो आप जो शर्त दी गई है उसके आधार पर निकाल लेंगे। जैसे कि एक दिन में खिलौनों की संख्या मैंने क्या मानी है x, तो लागत देखो इस शर्त से मैंने निकाली, प्रत्येक खिलौने के मूल्य 55 में से उस दिन एक दिन में निर्माण किए गए खिलौनों की संख्या को घटाने से प्राप्त होते हैं। तो जो प्रत्येक खिलौने का मूल्य था बच्चों वो मैंने कैसे ज्ञात कर लिया, 55 माइनस एक्स करके ज्ञात कर लिया। फिर प्रश्न में एक और शर्त दी गई है, उसमें हमने रख दिया लागत की शर्त। लागत कैसे निकालते हैं, एक खिलौने की लागत को कुल खिलौनों से गुणा कर लेंगे तो एक दिन की कुल लागत आ जाएगी, जो कि किसके बराबर होगी, 750 के बराबर। वहां से आपको एक गणितीय संबंध मिल जाएगा, एक गणितीय निरूपण मिल जाएगा द्विघात समीकरण बच्चों। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे, देखते हैं हमारी पाठ्य पुस्तक का उदाहरण संख्या 2। उदाहरण 2 देखिए बच्चों, इसमें हमसे कहा गया है जांच कीजिए कि निम्न द्विघात समीकरण है या नहीं। कुछ समीकरण दिए गए हैं, कुछ संबंध दिए गए हैं, उनके लिए आपको जांच करनी है कि ये द्विघात समीकरण है या नहीं। तो द्विघात समीकरण होने के लिए जरूरी है ax² plus bx plus c बराबर 0 से सकल मिलना, a की जगह 0 नहीं होनी चाहिए। द्विघात समीकरण कब होगा, जब उस समीकरण की शकल मिलेगी ax² plus bx plus c बराबर 0 से। यहाँ पर जो समीकरण दी गई है पहली वाली, उसको देखिए, हल में लिखेंगे पहले का हल। देखिए x minus 2 का होल स्क्वायर प्लस 1 बराबर 2x minus 3। तो जो भी ऑपरेशन आप हल कर सकते हैं, सोल्व कर सकते हैं, उसको सोल्व करके देखिए। यहाँ हम a minus B का होल स्क्वायर जैसा कुछ देख रहे हैं। बताइए a minus B का होल स्क्वायर क्या होता है, a square minus 2ab plus b square होता है कि नहीं। इसका प्रयोग करके हम x minus 2 के होल स्क्वायर को ओपन करेंगे तो यह आ जाएगा x square minus 2, a की जगह x, b की जगह 2 प्लस बी स्क्वायर यानी कि 2 का स्क्वायर, ये प्लस का 1 अपनी जगह बराबर में 2x minus 3 अपनी जगह। ये हो जाएगा x square minus 4x, वो प्लस का 2x इधर आके माइनस का 2x plus का 4 प्लस का 1 प्लस का 3, ये माइनस का 3 इधर आके जुड़ जाएगा। तो यहां से आपको मिल जाएगा x square minus 6x plus 8 बराबर 0। तो क्या ये द्विघात समीकरण है? बिल्कुल है। इसकी शकल मिल रही है ax² plus bx plus c बराबर 0 से, जहां जहां a b c के मान बता दीजिए, a का मान 1, b का मान -6, c का मान 8। ठीक है, क्योंकि लिखेंगे क्योंकि a x square minus 6x plus 8 बराबर 0 का रूप ax square plus bx plus c बराबर 0 के रूप का है, के रूप का है। अतः अतः x minus 2 का होल स्क्वायर प्लस 1 बराबर 2x minus 3 एक क्या है? द्विघात समीकरण है। प्यारे बच्चों ये क्या है? एक द्विघात समीकरण है, क्योंकि आरंभ में ही मैंने आपको परिभाषा बताई थी द्विघात समीकरण की क्या थी। अगर कोई समीकरण ax² plus bx plus c बराबर 0 के रूप का है तो उसे हम द्विघात समीकरण कहते हैं। देखिए यहाँ पर ये ax² plus bx plus c बराबर 0 के रूप में आया है, इसलिए ये क्या है? द्विघात समीकरण है। फिर देखिए आगे उदाहरण संख्या 2 का भाग 2, तो हल 2 देखिए यहाँ पर जो समीकरण दी गई है वो है x गुणा x plus 1 plus 8 बराबर x plus 2 गुणा x minus 2। पहले तो यहाँ ध्यान दीजिए, इसकी शक्ल मिल रही है क्या? सर्वसमी का a plus b a minus b से, तो a plus b a minus b से उसको गुणा कर लीजिएगा। यहाँ देखिए x square plus x plus 8 आ गया, उधर आ जाएगा a square minus b square, तो ये x square से x square cut गया, x plus 8 बराबर माइनस 4 आ गया, यह आ गया x plus 12 बराबर 0। क्या ये a x square plus b x plus c बराबर 0 के रूप का है? नहीं है, नहीं है ना, तो हम लिख देंगे जो कि a x square plus b x plus c a is not equal to 0 के रूप में नहीं है। अतः जो दिया गया था x into x plus 1 plus 8 बराबर x plus 2 x minus 2 एक द्विघात समीकरण नहीं है। ये एक द्विघात समीकरण नहीं है क्योंकि ax² plus bx plus c जहां a not equal to 0 के रूप में नहीं है। जो ax² plus bx plus c बराबर 0 के रूप में होगा वही क्या होगा बच्चों? द्विघात समीकरण होगा, अन्यथा तो वह द्विघात समीकरण नहीं होगा। अगला देखिए यहां पर हल 3, इसे भी जांच करते हैं। x गुणा दे रखा है 2x plus 3 बराबर में है x square plus 1, ये हो जाएगा 2x square plus 3x बराबर x square plus 1। सबको इधर ले आइए, 2x square में से x square गया तो x square plus का 3 अपनी जगह माइनस 1 बराबर 0। क्या ये ax square plus bx plus c बराबर 0 के रूप में है? बिल्कुल है ना। तो लिख देंगे जो कि ax square plus b x plus c बराबर 0 के रूप का है। अतः x गुणा 2x plus 3 बराबर x square plus 1, एक क्या है? एक द्विघात समीकरण है। तो द्विघात समीकरण है या नहीं ये जांचने के लिए सिर्फ आपको शकल मिलानी है। किससे? Ax square plus b x plus c बराबर 0 से। अगर आप शकल मिलाते हैं, शकल मिलती है तो द्विघात समीकरण है, नहीं मिलती है तो द्विघात समीकरण भी नहीं है बच्चों। अगला देखिए हल 4, उदाहरण संख्या 2 का भाग 4। इसमें आपको दिया गया है x plus 2 का होल क्यूब बराबर x cube minus 4। क्या यहां पर आपको याद आ गया a plus b का whole cube? A plus b का होल क्यूब सर्वसमिका याद कीजिए बच्चों, कक्षा 9 में आपने पढ़ी है। क्या होती है? A cube plus 3a square b plus 3ab square plus b cube. इसका प्रयोग करके x plus 2 का होल क्यूब ज्ञात कर लीजिए। ये हो जाएगा x cube plus 3x square into 2 plus 3 into x into 2 का स्क्वायर प्लस 2 का क्यूब बराबर x cube minus 4 पहले से है। X cube से x cube cut गया, ये बच गया आपके पास 6x square plus 12x plus का 8 प्लस का 8 में 4 जोड़ देंगे तो प्लस का 12 बराबर 0। इसकी शकल मिल रही है a x square plus b x plus c बराबर 0 से, इसलिए ये भी क्या है बच्चों, एक द्विघात समीकरण है। खाली ऐसे देख के मत बताइए कि तीन घात वाला हो गया, पहले हल कीजिए, उसके बाद में शकल मिलाइए a x square plus b x plus c बराबर 0 से, उसके बाद में कहिए कि ये द्विघात समीकरण है या नहीं। तो यहाँ ये क्या है बच्चों, द्विघात समीकरण। उम्मीद करता हूं द्विघात समीकरण पहचानना आपको आ गया है, द्विघात समीकरण की परिभाषा भी आपको समझ में आ गई होगी। किसी दी गई समस्या या स्थिति को द्विघात समीकरण के रूप में अर्थात उसको गणितीय रूप में किस प्रकार से लिखा जाता है, ये भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा बच्चों। पढ़ते रहिए, खुश रहिए बच्चों, धन्यवाद।